नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह कुछ नया और अच्छा दिखाऊंगा। दोस्तों, चौखट में पाइलिंग का जो काम किया जा रहा है वो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। अब मैं इंटर कर चुका हूं bedroom में। bedroom में कुछ नया चीज़ आपको देखने को मिलेगा। उम्मीद करता हूं आप वीडियो में बने रहेंगे और सही चीज़ सीख कर ही इस वीडियो को छोड़ेंगे। दोस्तों, ये नॉर्मल सा खिड़की जो कि हर एक घर में होता है, यहाँ भी दिया गया है। ऊपर में दोस्तों फॉल सीलिंग का काम करवाया जा रहा है। इस bedroom में पूरे दो खिड़की है। दोस्तों, खिड़की तक तो नॉर्मल है। अगर बात कर लेते हैं बालकनी का, तो बालकनी भी कॉमन चीज़ है, वो भी इस घर में देखने को मिल रहा है। और इस bedroom में दोस्तों अढ़ाई फीट चौड़ा दोस्तों बालकनी बनाया गया है। जब भी बालकनी पे पारापेट वॉल या फिर रेलिंग लगाने की बात आती है, साढ़े तीन फीट से नीचे पारापेट वॉल या फिर रेलिंग लगाना दोस्तों बच्चों के लिए सही नहीं है, उनके सेफ्टी के लिए सही नहीं है। दोस्तों, इस घर में वार्डरोब भी बनाया गया है ताकि हमें अलग से किसी अलमीरे की आवश्यकता ना पड़े। और साथ ही साथ दोस्तों, इस कमरा की अगर चौड़ाई की बात कर लेते हैं तो साढ़े तेरह फीट रखा गया, सॉरी लंबाई की बात कर लेते हैं साढ़े तेरह फीट रखा गया है। चौड़ाई की बात कर लेते हैं तो बारह फीट का चौड़ाई दोस्तों रखा गया है। अब दोस्तों चलिए मैं आपको कुछ अलग चीज़ दिखाने वाला हूं जो कि नॉर्मल से घर में नहीं होता। क्योंकि अटैच बाथरूम तो अब सभी लोग देने लगे हैं, लेकिन उससे कुछ एक्स्ट्रा कीजिएगा तब तो आपका मार्केट में अलग पहचान बनेगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक कंबाइंड टॉयलेट कम बाथरूम यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे कमोड वगैरह लगाने के लिए जगह छोड़ा गया है। प्लम्बिंग वर्क काम चल रहा है, इलेक्ट्रीशियन का अपना काम कर रहे हैं, फॉल सीलिंग भी हो रहा है। आप देख सकते हैं अच्छा बड़ा सा वेंटिलेटर भी आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों ये है एक नया कॉन्सेप्ट, ठीक है। बाथरूम के जस्ट बगल में ये ड्रेसिंग वाला सेंस जो है दोस्तों मुझे बहुत पसंद आ रहा है और लोगों को भी साथ ही साथ दोस्तों ये चीज़ें बहुत पसंद आ रही है कि जैसे ही आप बाथरूम से निकलेंगे दोस्तों आपको bedroom में ड्रेस चेंज करने के लिए नहीं जाना होगा, बल्कि ड्रेसिंग रूम अलग से दोस्तों बनाया जा रहा है। जो बाथरूम और साथ ही साथ दोस्तों जो bedroom के बीच जो जगह खाली था उसको हॉल में ना मिक्स करके दोस्तों क्या किया जा रहा है कि यहाँ पे एक ड्रेसिंग रूम ही बनाया जा रहा है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये चीज़ बहुत से लोग नहीं देखे होंगे या फिर जो लोग भी बनवा रहे हैं दोस्तों उनको ये बहुत पसंद आ रहा है। और साथ ही साथ दोस्तों ये चीज़ें होनी भी चाहिए ताकि आपको ड्रेस वगैरह चेंज करने के लिए डायरेक्ट bedroom में ना जाना पड़े। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये एक नई चीज़ आपने अवश्य नोटिस किया होगा। और साथ ही साथ दोस्तों ऐसे ही वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल पे बने रह सकते हैं। हम आपको ऐसे ही नए और साथ ही साथ जो लेटेस्ट डिज़ाइन घर बनाने में इस्तेमाल हो रहे हैं उनकी जानकारी आपको इसी चैनल पे देता रहूँगा। फिर मिलते हैं दोस्तों, नमस्कार।